गुरू गुबिंद सीहिंग के साहिवजादों की शहादत की याद में 26 दिसंबर को बीर बाल दिबस मनाया जाता है इस मौकिप पर भारत मंटपम में एक कारिकरम का आयोजन किया गया जिसमें परधान मंतरी नरेंदर मोदी समेट कई नेता पहुंचे आपको वतादे की गुरू गुबिंद सीहिंग के चार बेटों की मुगलों ने निर्मा महत्या कर दी थी उनकी शहादत के सम्मान में अपियम मोदी ने 26 दिसंबर 2022 को बीर बाल दिबस मनाने के गोशना की थी इन मौके पर अपियम मोदी ने कहा कि बीर बाल दिबस के रूप में नया अध्याय शुरू हुआ है गुरू गुबिंद सीहिंग और उनके बेटों की बीरता और साहस हर भारतियों को टाकत देती है यह दिबस उन बीरें को शौर की स्वच्ची स्वध्धांज लिए है पीर बाल दिबस के रूप में एक नया अध्याय प्रारम्ब हुआ है पिछले वर्ष देश ने पहली बार 26 दिसंबर को वीर बाल दिबस के तौर पर मनाया था तब पुरे देश में सभी ने भाव विभोर होकर साहिज जादों की वीर गाथाओं को सुना था बीरबाल दिवस भारतियाता की रक्षा के लिए कुछ भी कुछ भी कर गुजरने के संकल्प का प्रती है ये दिन हमें याद दिलाता है कि शावर्य की पराकास्टा के समय कम आयो माइने नहीं रखती है कर दिला है